इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. आपने डॉक्टर द्वारा निर्धारित अनुसार समान अंतराल पर नियमित रूप से इसका इस्तेमाल किया जाना चाहिए. बहतर महसूस होने के बावजूद भी दवा की कोई खुराक ना छोड़ें और इलाज का कोस पूरा खत्म करें. दवाओं को भी बहुत जल्दी बंद करने से इंफेक्शन फिर से हो सकता है या अधिक खराब हो सकता है. इस दवा के सामाने साइड एफेक्ट में उल्टी, मिचली आना, पेट दर्द और डायरिया यानि की दस्त शामिल हैं. ये आम तोर परस्थाई होते हैं और इलाज के पूरा होने के साथ कम हो जाते हैं. अगर ये साइड एफेक्ट आपको परेशान करते हैं या लंबे समय तक बने रहते हैं तो डॉक्टर से परामर्श करें. अगर आपको पहले कभी अलजी हो चुकी है या हरदय से जुड़ी कोई समस्या रही है तो इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को सूचित करें. गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इस दवा का उप्योग करने से पहले डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें. और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.